हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस क्लास में हम प्रश्नावली 2.5 के प्रश्न संख्या 4 को सॉल्व करेंगे, जिसमें दिया गया है उपयुक्त सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का प्रसार कीजिए। यानी हमने जो सर्वसमिकाएं पढ़ी थी इस चैप्टर की स्टार्ट में, उन सर्वसमिका का प्रयोग करते हुए हमें इनका क्या करना है, प्रसार मतलब विस्तारित रूप लिखना है। टोटल छह प्रश्न दिए गए हैं और इन छह प्रश्नों को हमें प्रसारित रूप में लिखना है। तो देखें, पहला दिया हुआ है x plus two y plus four z का स्क्वायर। तो यहाँ पर पहली बात तो सर्वसमिका कौन सी लगेगी, तो आप सब ने पढ़ी थी। यहाँ पर जो सर्वसमिका लगेगी वो लगेगी, हम कहेंगे कि सर्वसमिका x plus y plus z का होल स्क्वायर। क्या था, x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x, इस सर्वसमिका का उपयोग होगा। अब देखें यहाँ पर ये x है, ये y है और ये z है, तो हम इसको प्रसारित रूप में लिख देंगे। तो एक्स स्क्वायर का मतलब एक्स स्क्वायर ऐसा का ऐसा प्लस वाई स्क्वायर, तो y की जगह टू वाई है तो टू वाई का स्क्वायर प्लस जेड की जगह फोर जेड है तो फोर जेड का square plus two x y, तो दो एक्स की जगह एक्स और वाई की जगह टू वाई, वाई की जगह two y plus two y की जगह टू वाई और जेड की जगह four z plus two z x, तो दो जेड की जगह फोर जेड और एक्स की जगह एक्स। ठीक है, अब देखो एक्स स्क्वायर का मतलब x square plus two y का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर और वाई का square y square plus four का स्क्वायर सिक्सटीन, जेड का स्क्वायर जेड स्क्वायर प्लस चार दो दूनी चार एक्स वाई प्लस चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह वाई जेड प्लस चार दूनी आठ जेड एक्स, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, x square plus four y का स्क्वायर प्लस सोलह z square plus four x y plus सोलह y z plus eight z x. तो सिंपली आपको एक सर्वसमिका याद रखनी है, x plus y plus z का होल स्क्वायर। इस सर्वसमिका का हमने उपयोग किया है और जहां पर x था वहां पर x का मान, y की जगह y का मान और z की जगह z का मान रख दिया और सिंपली हमने इसको सॉल्व कर दिया। ठीक है, तो दूसरा देखें, दूसरा है two x y minus y plus z का होल स्क्वायर। तो सिंपली वही सर्वसमिका जो भी हमने पहले सवाल में लगाई थी वो की वो, तो हम कहेंगे सर्वसमिका X plus y plus z का होल स्क्वायर बराबर x square plus y square plus z square two x y plus two y z plus two z x से। तो यहाँ पर देखो x का मान कितना है, टू एक्स है, y का मान माइनस वाई है और z का मान z है। तो एक्स स्क्वायर की जगह x का मान रख देंगे, तो एक्स स्क्वायर का मतलब टू एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर का मतलब माइनस वाई का स्क्वायर, फिर जेड स्क्वायर की जगह जेड का स्क्वायर प्लस टू एक्स की जगह टू एक्स, वाई की जगह minus y plus two y की जगह माइनस वाई, जेड की जगह जेड प्लस टू जेड की जगह जेड और एक्स की जगह टू एक्स। अब सिंपली इसको सॉल्व कर लेंगे तो चार का स्क्वायर, सॉरी दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, एक्स स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर कितना होगा वाई स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर जेड स्क्वायर, फिर देखो प्लस माइनस माइनस, दो का दो से गुणा हो गया चार, एक्स का वाई से होगा एक्स वाई, फिर देखो प्लस माइनस माइनस, दो एकम दो, वाई का जेड से गुणा हुआ y z plus two z x, यही आपका आंसर हो जाएगा। Four x square plus y square plus z square minus four x y minus two y z plus two z x. अगला देखें, minus two x plus three y plus two z का स्क्वायर, तो वही सर्वसमिका x plus y plus z का होल स्क्वायर बराबर x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x के प्रयोग से। तो x का मान कितना है माइनस का टू एक्स, वाई का मान थ्री वाई और z का मान टू जेड। तो एक्स स्क्वायर मतलब माइनस टू एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर मतलब थ्री वाई का स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर मतलब टू जेड का square plus two x y, x की जगह माइनस टू एक्स, वाई की जगह three y plus two y z, y की जगह थ्री वाई और जेड की जगह two z plus two z x, तो टू जेड की जगह टू जेड प्लस एक्स की जगह माइनस टू एक्स। अब इसको सिंपली सॉल्व कर लेंगे तो माइनस दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, एक्स का square x square plus three का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन वाई स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर जेड स्क्वायर, फिर प्लस माइनस माइनस तीन दूनी छः, छः दूनी बारह एक्स वाई प्लस तीन दूनी छः, छः दूनी बारह वाई जेड फिर प्लस माइनस माइनस दो दूनी चार, चार दूनी आठ, जेड एक्स, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, वो है three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर भी वही सर्वसमिका लगेगी, तो हम कहेंगे सर्वसमिका x plus y plus z का होल स्क्वायर बराबर x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x के प्रयोग से। तो यहाँ पर देखें x की जगह थ्री वाई है, y की जगह माइनस सेवन बी है और z की जगह कितना है, माइनस का c है। तो एक्स स्क्वायर मतलब थ्री ए का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर मतलब माइनस सेवन बी का स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर मतलब सी का स्क्वायर प्लस टू एक्स की जगह थ्री ए, वाई की जगह minus seven b plus two x की जगह सॉरी वाई की जगह माइनस सेवन बी और जेड की जगह माइनस का सी प्लस टू जेड की जगह माइनस सी और एक्स की जगह थ्री ए। तो देखें थ्री ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, nine a square plus minus सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा, उनपचास, बी स्क्वायर माइनस सी का स्क्वायर कितना होगा, प्लस का सी स्क्वायर, फिर सात तिया इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, प्लस माइनस माइनस तो माइनस बयालीस ए बी, फिर माइनस माइनस प्लस सात दूनी चौदह B C plus minus minus तीन दूनी छः ए सी, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, वो है minus two x plus five y minus three z का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर भी वही सर्वसमिका लगेगी, तो हम कहेंगे सर्वसमिका x plus y plus z का होल स्क्वायर बराबर x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x के प्रयोग से। तो यहाँ पर x का मान कितना दिया हुआ है, माइनस टू एक्स, वाई का मान फाइव वाई और z का मान माइनस थ्री जेड। तो सिंपली हम समीकरण में मान रख देंगे, एक्स स्क्वायर का मतलब माइनस टू एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर का मतलब फाइव वाई का स्क्वायर, फिर जेड स्क्वायर मतलब माइनस थ्री जेड का स्क्वायर प्लस टू एक्स की जगह माइनस टू एक्स, वाई की जगह फाइव वाई, फिर टू वाई की जगह फाइव वाई गुणा जेड, जेड की जगह minus three z plus two z की जगह माइनस थ्री जेड और एक्स की जगह माइनस टू एक्स।
अब देखें माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, वाई स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर नौ, Z square plus minus minus पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, एक्स वाई, फिर पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, प्लस माइनस माइनस, माइनस का तीस, वाई जेड, फिर माइनस माइनस प्लस, तीन दूनी छः और छः दूनी बारह, जेड एक्स, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, वो है one upon four A minus one by two B plus one का होल स्क्वायर। तो देखें इसको सॉल्व करते हैं, तो यहां पर भी कौन सी सर्वसमिका लगेगी, वही सर्वसमिका x plus y plus z का होल स्क्वायर बराबर x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. ठीक है, से तो देखो x की जगह कितना है one by four A, y की जगह है minus one by two B और z की जगह कितना है वन। तो देखें ध्यान से, एक्स स्क्वायर का मतलब वन बाय फोर ए का स्क्वायर, तो वन बाय फोर ए का whole square plus y square मतलब minus one by two B का whole square plus Z square मतलब वन का स्क्वायर प्लस टू एक्स की जगह वन बाय फोर ए गुणा वाई, वाई की जगह minus one by two B plus two y की जगह minus one by two B और जेड की जगह वन प्लस टू जेड की जगह वन और एक्स की जगह वन बाय फोर ए। ठीक है, आप देखें वन बाय फोर तो वन बाय फोर का स्क्वायर हो जाएगा one by sixteen A square plus minus minus sorry minus one by two का स्क्वायर है तो ये कितना हो जाएगा प्लस का वन बाय फोर बी स्क्वायर। ठीक है, फिर वन का स्क्वायर कितना होगा वन, फिर प्लस माइनस माइनस, देखो दो से दो क्या हो जाएगा यहाँ पर कट जाएगा, बचेगा क्या वन अपॉन फोर और एक गुणा बी, तो वन बाय फोर और एक गुणा बी कितना होगा ए बी, फिर प्लस माइनस माइनस तो दो से दो देखो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा केवल क्या बी प्लस यहाँ पर देखो टू से फोर कितनी बार कट जाएगा दो बार, बचेगा क्या वन बाय टू ए, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ सारे प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा आप मुझे फेसबुक, Instagram, Twitter, telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। साथ ही आपको अगर किसी भी प्रकार की क्वेरी है तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी प्रकार की हेल्प की जाएगी। धन्यवाद।